कि अब आपके पास एक सवाल है कि हाव लॉंग विल इट टेक फॉर दा ट्वेल हंडड़ रुपीज अध अमाउंट टू रेट टू थाउजन रुपीज अड़ फाइफ परसेंट कन्वर्टिटन क्वाटली मतलब यह है कि भाईया मैंने बारा सुर रुपए रखा पांच प परसेंट कन्वर्ट तो फाइफ परसेंट यहाँ पर अन्वली मिलेगा मुझे एट 5 परसेंट कन्वर्टिट काड़िली इसको मुझे कवाड़िली में कन्वर्ट करना है और 2000 रुपए है तो बताएक कितने समय में ऐसा देखने को मिलेगा चले सवाल को आप करेंगे कि अब से पहले आप सवाल को समझें कुशिन है क्या बच्चे कुशिन क्या है प्रिंसिपल क्या है कितना इन्वेस्ट कर रहे हो बारा सुरुपे इन्वेस्ट कर रहे हो ठीक है अमाउंट क्या हो जा रहा है आपका कि 2000 पर माउंट आपका हो जानक चीए क्या रेट ऑफ इंट्रस्ट मिल रहा है कि कौर्टरली मतलब हर कितने मेने में आ रहे हो प्रिमफ नचार लोगर करें डावए हैं लौस असनी मुटिफाइ करेंगे ना मप यहां सबसे पहले तीन मेने मारें जावए हरें क्या बैए उसके बाद आपके पास यहां पर एन एन मतलब क्या होता है आपको तो नमों बताना है एक ज़क 없ता है ऐसे में यूजह करताू और आजू करता हूं मुझे न स्वह उन्हाइं कितना है को तो कि भी खरेंगम में और दो कि एन थे क Guru को आर्वाउन्ट इक हुअ डू फ्रींसिपल के वन प्लस ऐर घंडर रहि municip अमाउंट क्या बताईएगा, 2,000 है, और मेरे पास में प्रिंसेपल क्या है, 1 प्लस रेट क्या है मेरे पास में, 5 बटा 400 और N मुझे नहीं मालूम, एक काम कर लेते हैं, 2,000 बटा 1200 करी लेते हैं, एक पलस्तू क्या है मेरे पास में? पाढ़ कर लेते 405 बटा 400 बटा साल 10 ओस्तु पावर यंद पारल ऑस यो एक भौर्थ साथ और आपके पास नो बटार्थ हो गें न नौ लग नथा कटिश्ट्बाइड पार्लों इसको जिसने seven तो यहां पर क्या करो गया 405 divided by 400 1.0125 raise to power क्या हो गया n हो गया clear है जे आज समझे तो आप मुझे क्या करना है पर n को यहां पर निचे उतादना है ठीक है न तो यहां पर मुझे बहुत साइट क्या करना पड़ेगा लोग से multiply करना पड़ेगा तो मैं यहां पर एक काम कर सकते हैं लोग से multiply करेंगे तो क्या होगा log 1.666 चीक है और यहां पर हम solve करेंगे तो मेरे पास में क्या आएगा log अगर मैं ले लेता हूँ तो n log 1.0125 बात समझे यह नहीं समझे अब यहां पर एक बात समझेगा क्या आप इसकी वैल्व निकाल सकते हो जूर पाइंगा आएगा इसकी वैल्व निकाल जाएगी यह नहीं निकलेगी बताए चलिए मुझे बताए जरा लोग 1.66 की वैल्यू क्या है चल्दी सबताव देख देख के बतादू ना यह निकाल के बताओ जल्दी मुझे अब लोग टेबल पर जाओंगा बहुत पीछी पेज पर जाना पड़ेगा मुझे आप पॉइंट का अवोइड करो 16 शे पेछे देखो पर दाओ 16 पर 6 क्या है हां 16 शे पर क्या है डबल टू जीरो बन और छे पर क्या है है इस पर 16 है तो सेवन वन टू टू यह आया और कितने एक दीजिट का जीरो को आदा है यह दिस बन क्लियर है ना एड़ कर दिया सको एक वैली तो यह आया उसके बाद इन इन टू अब इसकी वैलू निकालो जे रहा आप कितने डीजिट है पांश है पांश हो भूल जाना 10 पर दस एक दो देखो दस पर पहले एक देखो क्या रहे हैं । जीरो फूर थ्री यहा रहे है दस पर एक और अब दो पर देखो क्या है दो पे दो पे तो कोई इतना लंब एजिट थोड़ी होगा सिर्फ दो पे क्या रहा है वोता हो ना एट आ रहा है एड करोगे तो आठ और तीन ग्यारा एक पांच यह यह ना आपका देखलो आप जो बता रहे हो मैं इस पर डिपेंड कर रहा हूं मुझे इस पर डाउट हो रहा है आप इसकी देख लिए पहले 01 पर क्या फिगर आ रहा है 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 कि सब्सक्राइए 01 पर आपका आपका आप कर रहें 004 थ्री लोग टेबल में जाके देखना है ना आपको बढ़ा आप बताओ कमेंडर करके जबाद यहां पर बुक लेके वैटे तबीरी मतापा रहें काँ पे तो बैई 10 पे तो देखना है आपको 10 पे एक देखना है न आपको 004 ते लिए ना अपको ठीक है और उसके बाद आपके पास वे 2 पे देखना है 8 है ठीक है यह लो हाँ जी तो यहाँ पर कितने एडीजिट है तो 0.0 something आएगा ना आपके पास ने 0.0 यह आ गया, 0.10, अब आपको n निकालना है, तो n कैसे निकाल होगे, n इक्वल्स टू, 0.2217 डिवाइड़ बाई, 0.0051, जड़ा डिवाइड़ करो इसको, चल्कुलेटर पे, 0.2217 डिवाइड़ बाई, 0.051, 43 पॉइंट सम्धिंग आ रहे हैं, चीक है, क्या रिजल्ट आ है आपका, 43.47, लब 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 43 मान लो आप इसको, 43 मान लो इसको आप, तो मतलब N equals to क्या है आपका, N equals to 43, तो बच्चे एक बात धहान रखेगा, या आपका, आपसे यह नी पूछ रहा है, कितनी बार ब्यास देगा, N किसको रिबस्ट करता है, कितनी बार ब्यास देगा, आपसे सवाल पूछ रहा है, कितने येर के लिए पैसा लगाया गया है, ठीक है, तो आप एक बात समझेगा, प्लस में और बची आपका, कितना बची आपका, तीन मटा, पॉइंट छोड़ो, तीन मटा, दस साल, और तीन मटा, चारथ साल और बची आपका, इसको आप या करो 12 से मंद्टी बाइख करतो, तो मंत्रिमा आजाएगा आपके बादे चारतिय बारा नौ महीने तो दस साल लबब लबबक आंसर दस साल नौ महीने देरे बास पॉइंटों कुछ उपर नीचे हो जाता है कोई ज्यादा डिजिट के बाद लेते हैं कोई टीन डिजिट का ले लेता है उससे एक-दो फरक है नहीं तो उम्मिद करता हूं आज की क्लास आपको समझ में आई होगी अगली कक्षा कल की क्लास है कल की क्लास से हम इन कोश्चनों को जरूर कवर करेंगे और कल मैं कंपाउंड इंटर्स को डेफिनिटली फिनिश कर दूँगा अपने टापिक नमर्ट तू को भी ठीक है कि और भी है पर बहुताइज लेटम से अपके बहुत बड़ा सलीबस हैं बता रह uns आपको कि इस सलीबस को इस तरीके से भी निकरवाज आता है सलीबस की सओक्राओ विज्बी प्रिशह की से तीए एं बिज्नस मैश कीस हो ठीक है अब बिजनेस मैस करवाने वाले तो बहुत कम बैसे मिलते हैं आपके आज पास भी मिलते हैं फिर नेक्स प्लास के